भारतीय राजनीति के इतिहास में आज़ादी के बाद विपक्ष की राजनीति को धारदार और असरदार बनाने में ram manohar lohia की भूमिका महत्वपूर्ण रही है। यही नहीं, उनकी मौजूदगी के बिना नब्बे के दशक की कम से कम हिंदी पट्टी की राजनीति कमोबेश उस दिशा में ही आगे बढ़ी जिसके बीच गैर कांग्रेसवाद की रणनीति के तहत लोहिया ने रोपा था। हालांकि उनके आलोचक आज की भाजपा और उनके समय के जनसंघ को फलने फूलने में इसे एक रणनीतिक चूक के रूप में रेखांकित करते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि आज भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन की धार कमजोर हो गई है और कांग्रेस से निकले कुछ क्षेत्रीय दल, मसलन तृणमूल कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस और लोहिया के ध्वजवाहक होने का दावा करने वाले अखिलेश यादव के नेतृत्व वाली समाजवादी पार्टी भी कांग्रेस के साथ आने के लिए फिलहाल तैयार नहीं। एक फर्क और लक्षित किया जा सकता है कि आज का विपक्ष सत्ताधारी दल के विरुद्ध बिना किसी ठोस कार्यक्रम और बेहतर वैकल्पिक योजना के यह मानकर चल रहा है कि जैसा ये दल सोच रहे हैं और जो कुछ भी कर रहे हैं वैसा ही मिजाज मौजूदा सरकार के बारे में ही जनता का भी है। वक्त आने पर जनता विपक्षी दलों के साथ लामबंद होगी और मौजूदा सरकार को बेदखल कर देगी। पर इस खाम ख्याली के बावजूद जब चुनावी नतीजे कई बार उनकी उम्मीदों के मुताबिक नहीं आते तो जाहिर है कि विपक्ष के लिए और कई सत्ता के करीब रहने वाले बौद्धिक अभिजनों के लिए भी ऐसे दौर घोर निराशा के ही होते हैं। ऐसी राजनीतिक स्थिति अपने देश में तीसरे लोकसभा के चुनावी नतीजे आने के बाद भी पैदा हुई थी। नेहरू की राजनीतिक आभा के आसपास विपक्षी राजनीति कहीं खड़ा नहीं हो पा रहा था। समाजवादी राजनीति ढलान पर थी और निराशा के दौर से गुजर रही थी। तमाम विपक्षी दलों की हैसियत हाशिए पर सिमट गई थी। समाजवादी कार्यक्रमों के धुआंधार प्रचार के बावजूद लोकसभा चुनाव में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी को बारह, सोशलिस्ट पार्टी को छह, स्वतंत्र पार्टी को अठारह, जनसंघ को चौदह और कम्युनिस्ट को उनतीस सीटें मिली। मतलब किसी भी दल को मान्यता प्राप्त विपक्षी दल होने का दर्जा भी हासिल नहीं हुआ। निराशा के ऐसे ही दौर में तेईस जून उन्नीस सौ बासठ में नैनीताल में एक बैठक को संबोधित करते हुए ram manohar lohia ने कहा था, अजीब हालत है, जिसको क्रांति चाहिए उसके अंदर शक्ति नहीं है, जिसे क्रांति कर लेने की शक्ति है उसे क्रांति चाहिए नहीं या तबीयत नहीं। वो आगे चेतावनी देते हुए आगाह करते हैं, कहते हैं कि कोई भी राजनीतिक दल जब तक आमजनों के हकों के लिए लड़ता और कीमत नहीं चुकाता है, निराशा उसका पीछा नहीं छोड़ती। अपने देश में ऐसी ही स्थिति इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुए चुनाव में भी पैदा हुई। मुख्यधारा के राजनीतिक दल और उसके कई बड़े नेता कांग्रेस की आंधी में ढेर हो गए। तब दक्षिण की राजनीति से एक क्षेत्रीय नायक के रूप में एन टी रामाराव और उनकी तेलुगु देशम बड़ी पार्टी बनकर उभरी। सन उन्नीस सौ नवासी आते आते राजनीतिक परिस्थितियां बदल गईं, गठबंधन की राजनीति का सिलसिला शुरू हुआ। राम जन्मभूमि आंदोलन के गर्भ से उभर रही राजनीति के वर्चस्व को चुनौती देने के लिए विश्वनाथ प्रताप सिंह और हरिकिशन सुरजीत के नेतृत्व में ऐसा मोर्चा बनाने की कोशिश हुई कि पक्ष और विपक्ष के स्पेस पर धर्मनिरपेक्ष दल ही काबिज हों। हालांकि ये फॉर्मूला भी बहुत दिनों तक टिक नहीं पाया और भाजपा ने अभियान चलाकर ये साबित कर दिया कि धर्मनिरपेक्षता का मतलब मौजूदा परिस्थितियों में मुस्लिम तुष्टिकरण के अलावा और कुछ नहीं है। सन दो हज़ार चौदह तक आते आते नरेंद्र मोदी ने सामाजिक न्याय और धर्मनिरपेक्षता के विमर्श को भी बदल दिया। आज और मोदी के पहले कार्यकाल में भी मोदी सरकार पर कुछ खास औद्योगिक घरानों को सत्ता का संरक्षण दिए जाने के बहाने से और लोकतांत्रिक संस्थाओं के कमजोर करने के हवाले से भी मोदी सरकार को चुनौती देने की कोशिश हो रही है। पर आज के दौर में असल सवाल ये है कि जो दल और जिनके नेता इन सवालों को उछाल रहे हैं, उनकी अपनी राजनीतिक साख जनता के बीच कितनी बची है और जनता उनके कहे पर क्या आंख मूंद कर भरोसा कर रही है। विपक्षी दलों की एकता और साझा कार्यक्रम जैसे फॉर्मूले भी कितनी बार आजमाए जा चुके हैं। आज़ादी के पचहत्तर साल बाद की संसदीय राजनीति के अनुभवों ने जनता को कम से कम इस हद तक तो परिपक्व कर ही दिया है कि वो अपनी वोट की ताकत और राष्ट्रीय और राज्यों के चुनाव के फर्क को जानने और समझने लगे हैं। सोशल मीडिया के इस दौर में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और खासकर कोरोना काल के बाद की वैश्विक परिदृश्य को देखने समझने के लिए जनता के पास न जाने कितने साधन उपलब्ध हैं। कुल मिलाकर उसे किसी खास एजेंडे के तहत बहकाना और लामबंद करना पहले के किसी वक्त के मुकाबले अब ज्यादा मुश्किल हो गया है। ऐसे वक्त में किसी भी राजनीतिक दल और नेता के लिए निराशा के गहराते संकट से उबरना भी उतना ही श्रमसाध्य और चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है। इतिहास के ऐसे ही दौर में ram manohar lohia के सामने भी यही सवाल था कि क्या ऐसी कोई व्यवस्था बन सकती है कि सत्ता पर थोड़ा बहुत नियंत्रण रख सकें? क्या मनुष्य जाति कभी समर्थ होगी ऐसे आदमी पैदा करने में जो आदतन सिविल नाफरमानी करें? षड्यंत्र और हथियार के जरिए निरंतर क्रांति तो असंगत है, पर सिविल नाफरमानी के जरिए निरंतर क्रांति की संभावना निश्चित है। बावजूद इन विसंगतियों के आज की राजनीतिक दौर में लोहिया की ये राजनीतिक सीख कम महत्वपूर्ण नहीं कि हार के बाद हार केवल वही झेलते हैं जो तकदीर के फेर पलट से डरते नहीं या निस्साहस नहीं होते। जीत लाजमी तौर पर सफलता नहीं है और न हार असफलता। राजनीतिक दौड़ धूप में सफलता का मतलब आदमी में उन महान गुणों का उभार होना चाहिए जो अन्याय और अत्याचार से लड़ाई की प्रेरणा दे और जिससे भलाई और शांति की स्थापना हो सके। इसलिए दुनिया को भी एक नहीं कई पराजयों से सीखने की जरूरत है।